नबस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल टैक्नो दूबे में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे फिजिक्स सब्जेक्ट के कुछ बैसिक डेटल के बारे में जैसे कि physics क्या होता है, physics की definition क्या है, father of physics कौन है, physics सब्द की उत्पत की कहां से हुई है तो ये सब जानने के लिए आप इस वीडियो को लाश्ट तक देखते रहें वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजे, share कीजे, comment भी कीजिए कलर के इस सब्सक्राइब वाले बटन को दबा करके, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे और साथ में इस बेल वाले आइकन को भी दबाएं, ताकि हमारी वीडियो की notification आपको सबसे पहले मिल सके दोस्तो, physics का हिंदी होता है भातिक विज्ञान, physics सब्द Greek Language के फ्यूशिक सब्द से बना हुआ है, जिसका अर्थ होता है नेचर यानि की प्रकृती अब हम physics की परिभासा देखते हैं, दोस्तो, physics के मुख्यता दो रूपे में परिभासित किया जाता है, एक है प्राचीन परिभासा और एक है आधुनिक परिभासा प्राचीन परिभासा कहता है कि बहुतिक विज्ञान विज्ञान की वह साखा है जिसमें प्रकृति एवं उसके दर्सनों का अध्यन किया जाता है यानि की प्राचीन परिभासा के अनुसार भौतिक विज्ञान में प्रकृति और उनके दर्सनों का अध्यन किया जाता है आदिनिक परिभासा कहता है भौतिक विज्ञान विज्ञान की वहसा का है जिसमें पदार्थ उर्जा और उनके बीच संबंधों का अध्यन किया जाता है तो दोस्तो यहीं जो परिभासा है सभी जगा मान्य है इस परिभासा के अनुसार पदार्थ, उर्जा और इन दोनों के बीच संबंधों का अध्यन ही फिजिक्स यानी की भौतिक विज्ञान कहलाता है अब मैं आपको बताता हूँ भौतिक विज्ञान के पिता कौन है जानकारी कहीं पर नोट करना चाहते हैं तो हमारे ब्लॉक विडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है आप वहाँ पर जाएए और इन सब डिफिनिशन को कहीं पर नोट कर सकते हैं उमीद करता हूँ आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई होगी विडियो पसंद आई होगी तो लाइक कीजेगा, सेर कीजेगा, कमेंट भी कीजेगा और ऐसे ही लेटिस्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन सबसे पहले पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल वाले आइकन को भी तबाएं